है गाइस वेलकम बैक मैं चैनल मैं हूँ सोनिया सोनिया व्लोग चैनल से और आज आपके साथ शेयर करूंगी खिली-खिली साबुदाने की खिच्री चोकि हम व्रत में अल्मोस्ट खाते ही रहते हैं तो फ्रेंट्स कुछ टिप्स फोलो करके आप भी अपनी खिच्री को इस दो 5-2 गंटे के लिए पुगा था बिगोने के टाइम आपने ध्यान देना है कि पानी अपनी लेवल तक रखना है स्फ़सा भीग जाए उतना ही रखना है और ज्यादा नहीं रखना है तो उससे आपका खिला-खिला साबुदाना बनेगा अगर भीगते वह साबुदा और यह है मेरे पास तड़का लगाने के लिए दो आलू और दो टमाटर को मैंने काटा है दो तीन हरी मिर्ची यह बड़ी बड़ी हरी मिर्ची थी और छोटी सी एक कप मुफली के दाने और एक निम्बू लोंगी ताकि यह डाइजेस्ट हो जाए थोड़ी सी दनी की पत्ती ले रहे हूं और व्रत का नमक भुना पिसा जीरा और काली मिर्ची यह दोनों घर के पिसे और यह है साबुच जीरा तरका लगाने के लिए और लाल मिर्ची रिफाइंड यूस करोंगी तो कड़ाई में में रिफाइंड डाल के अच्छी से गरम कर लोंगी फिर इसके अवाज आना शुरू हाजाती है तो पता लग जाता है काफी है इससे ज्यादा करोंगे तो फिर जली-जली स्मैल आएगी तो इसको में एक चन्नी में निकाल लेते ताकि एक्स्टर ओल निकल जाए इसका और तेल तो गरम हाई इसमें में डाल दूंगे जीरा जीरा भी मेर स्थेर करके बनाए तो राउ जार अलो को और साथ मं में डाले दूंगे इसमें टमांतर nieuwe टमांतर अले पर दाले आह आपकी साप नपिस नहीं चाहिए अप ऑनी सकतें आपके सबनापी सजीर अदा चमच और आदे चमच से पी कं मैंन लिकाली मिर्ची क्योंकि एफी लाल मि तुमीक टोटे थी हो विर्धा है टोड़ा से में सब्सक्राइब में हैं.. अब बड़ेने के दाला एक शुव आपके डाला दंज तूका हैं.. अब शुबादे ना के बिच पर टोटेऊर के बाद चुबाद एक च्पुआ हट लेगी.. तो चलाने का भी आप देख सकते हो मैं पोनी के उपर लेके फैला रही हूं तो इस तरीके से फैलाओगे तो आपकी साबुदाना कभी नहीं चिपकेगी तो मेरी साबुदानी की रेस्पी जो भी थी इसी तरीके से थी यह अच्छे से मैंने ढखके पका लिए ताकि थोड़ा करते हो आप खाने में बहुत टेस्ट है बनाते हुए भी बहुत खुशबू आने लगी दी मैं मिलूंगी आपको किसी नए व्लोग के साथ तब तक के लिए टेक कियो और बाइबाए